वेल्कम टुदा जीके अबजेक्टि पाइलोजी चैनल मैं हूं नीट गुरुजी तो नीट दोहजार इकिस का बाइलोजी का पेपर हम कर रहे हैं डिसकस कोड है भाईया एन थ्री तो पहले हम डिसकस करेंगे जुलोजी बाइलोजी सेक्शन की एंड देन वी विल स्टार्ट दा बॉटनी सेक्शन तो एक एक करके हम देख लेते हैं फटा फट से इसको स्क्रॉल करेंगे आंसर की हमारे पास आजाएगी और हम मैच भी कर सकते हैं पर्चन नमबर 151 विच वन अफ फॉलोविंग बिलॉंग्स टू दा फैमिली म्यूसीडी देखो बई चैप्टर वन से है क्लास 11 के हाउस फ्लाई उसमें टेवल दी हुई है वहां साया हुआ है ठीक है जी करेक्ट आंसर होगे आपका ऑप्शन नमबर 3 आगे चलिए मैच लिस्ट वन विद लिस्ट टू तो इसमें चार ऑप्शन दिये हुए हैं तो जब हम देखेंगे एंसी अल्टी का डिरेक्ट कोश्चन तो वाल्ट के लिए क्लिए क्या है वाल्ट का तो यह काम है आई यूदी इस क्या करेगा एक चीज देखें इस बर फेपर में कि मैचिक टाइप है बहुत सिंपल में थे और जैसे ही अगर आपको एक का भी पता है तो आंसर निकल गया एक्जामनर इस बार जिसने यह डिजाइन किया है ना मैचिंग वाला डैट वास वेरी सपोर्टीव और नेट इस्टूडेंट्स तो इस तरीके से बॉल्ट का तो यह हो गया आई यूडी इस क्या करता है भई फैगो साइटोस इस परम बिदिन दा यूट्रस वसेक्टमी में क्या होता है रिमूबल ओफ डिफ्रेंस टुबेक्टमी में रिमूबल ओफ फैलोपियन ट्यूब्स ठीक है जी तो करेक्ट आंसर हो जागा ऑप्शन नमर वन ठीक है तो य किन व्चों को एद्यान भी नहीं था संद। यह उफ्यान ऐक्र कशन को कर सकते है स्काइल को समयक्मी में य का है कि यहां यहां भी माइन यहयक्त नहीं इस पार्ट तो मार प्शन और जिम्ड्त हो गया वी कैन सलेक्ट न अंसर बाइं इशंट मर जो हिंरें तरीक का 153 में इसके बाद 155 identify the incorrect pair हमें ढूड़ना है टॉक्सिन एल ब्रिंदे को बाई बायो मॉलेक्यूल्स वाला जो चेप्टर है किलास 11 का ठीक है जी नाइन्थ चेप्टर उसमें टेवल दीवी है सेकेंडरी मेटाबॉलाइट्स की वहाँ पर मैचिंग वहाँ से कोश्चन निकाला गय से वही यूजिंग इस्टिराइल निडल्स देखो जब निडल्स को आप इस्टिराइल कर दोगे मतलब सारे बैक्टिरियस मर गए तो इसके थुरू तो इस प्रेड होने का नहीं है ट्रांस्फिजन ऑब ब्लड फ्रम इंफेक्टेड परसन बिल्कुल सही है NCRT के अंदर म इसके अंदर मदर ऑफ फिटस यह भी मेंचनड है किसिंग और इंहरिटेंस इससे नहीं होता बी और सी करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नमबर टू इसका करेक्ट हो जाएगा 157 विद रिगार्ड टू इंसुलीन चूज करेक्ट ऑप्शन हमें करेक्ट चूज करना सी इसके अंदर मल्टिपल हे हमें सिलेक्ट करना है है क्रेक्ट wanna हो जाएगा ऑप्येक्ट होजएगा और प्रफ्टेड्ट ऑफ इंसुलीन और इंटर इसलफाइड बिजस दोनों के बीच में डाइसलफाइड लिए एसी और डी लगा दो ऑप्सेन नम्मर टू पे एसी डी करेक्ट अंसर हो गया ठीक है जी ऑप्सेन नम्मर टू करेक्ट अंसर हो गया इसका आगया यह 158 पार्शिल प्रेशर इन मिलीमिटर एक्ट जी ऑफ ऑक्सीजन और कारवन डी ऑक्साइड का एल्बूर साइट पे क्या होता है डिरेक्ट एंसी याट्टी का डाइग्राम है खोल के देख लो पार्शिल प्रेशर ऑक्सीजन एक्सोट चार और चालिस होता है उसके बाद 159 मैच पॉर्शन ठीक है जी क्लास 12 का चैप्टर नमबर 10 माइक्रोब से हुमन वेलफेर एसपर जीलस नाइकर क्या बनाता है डाइट इस सिट्रिक एसेड एसिट्रिक एसिटाइड एसिटिक एसेड क्लॉस्ट ट्राइडियम विट्राइलिक एसिदें लेक्टोबैसिलस इस फौर लेक्टिक एसिड करेक्ट आंसर इस ऑप्शन नमर फोर बहुत सिंपल सिंपला बायलोजी जी थी भाईया केमेस्ट्री भी मोडरेट थी लेकिन फिजिक सिस्वार की थोड़ी सी जटके देने वाली थी तो मैच लिस्ट वन विद लिस्ट टू ठीक है जी मैटामेरिजम कहा मिलती है एनिलिडा में एक थरी एक थरी कितने अप्शन में दो में आंसर नहीं निकला के रॉसके वार नाइडो ब्लास्ट आपका कहा है सिलंटरिटा के अंदर 161 direct उठाया होगा question सकस एंटरिकस is referred to as intestinal juice बहुत बच्चे इसके इंदर gastric juice से भी infuse हो रहे थे लेकिन correct answer क्या है intestinal juice is the correct answer for सकस एंटरिकस 162 के इंदर आई he is select the favorable conditions required for the formation of oxy-hemoglobin at the alboli ऑक्सी हीमोगलोबिन कब बनेगा जब हाई ऑक्सीजन होगी लो पी उस कारवन डायोकसाइड होगी लेस एच पोजिटीव होगा लोवर टेंपरेचर होगा ऑप्सन नम्मर चार में दिया हुआ करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्सन नम्मर फोर 163 विच एंजाइम इस रिस्पॉंसिवल फोर कन्वर्जन ऑफ इनक्टिव फाइब्रिनोजन टू फाइब्रिन्स देखो रेनिन और रेनिन आर ई सिंगल एन आर ईडबल एन तो डबल एन डाइजेस्टिव का है सिंगल किड़नी फंक्शन में है ठीक है जी एपिनेफिन नहीं थ्रॉम्बो काइनेज एक ही एंजाइम है तो थ्रॉम्बो काइनेज की हल्प से जो है फाइब्रिनोजन फाइब्रिन में कन्वर्ट हो जाएगा ऑप्सन नम्मर तीन करेक्ट हो गया 164 विच आफ दा फॉलोविंग is not an objective of bio fortification in crops देखो bio fortification का simple meaning यह है कि न्यूट्रिशन की enhancement जब न्यूट्रिशन बढ़ा हो गया तो विटामीन बढ़ेगा ठीक है जी लेक्रो न्यूट्रियंट भी बढ़ेगा मिनरल भी बढ़ेगा प्रोटीन भी बढ़ेगा लेकिन resistance का कोई मतलब है नहीं पूछा क्या है नॉट एन अब्जेक्टिव तो करेक्ट आंसर ऑप्सन नम्मर वन हो गया 165 receptors for sperm binding in mammals are present इंडेको ncrtc थोड़ा सा उपर लेबल है इसका क्योंकि डिरेक्ट मेंशन नहीं है लेकिन जोना पिलूसिदा मेंशन है कि इस पर वहां जाके बाइंड करता है तो करेक्ट आंसर ऑप्सन नम्मर थ्री हो जाएगा जोना पिलूसिदा 166 यह कह रहा है fruit fly has 8 chromosomes 2N 2N नम्मर 8 chromosome का इसके अंदर है during interphase of mitosis the number of chromosome 8 है अगर मान के चलो G1 phase में what would be the number of chromosome after S phase S phase के बाद क्या होगा ठीक है जी तो S phase में क्या हो जाती है synthesis of the DNA तो वहां पे 16 हो जाएगा उसके अंदर तो 8 का double कितना हो गया भाई 16 तो after S phase कितना हो जाएगा 16 ठीक है जी इस जवाब पढ़ोगे तो वहां लिखा हुआ clear cut NCRT का भाई डाय काइनेसिस में टर्मिनलाइजेशन ऑफ दकाय स्माटा होता है ठीक है तो correct answer होगे आपका option number two 168 person with AB blood group are called as universal recipient क्यों बोलते हैं विकास आप इसमें एंटीजन तो दोनों होते लेकिन भाई इसमें एंटीबोडी कोई सी नहीं होती उल्टा होता है अगर दोनों एंटीजन होगे तो एंटीबोडी कोई सी नहीं होगी correct answer इसका option number पर तीजरा चला गया आगे यह स्फिंक्टर ओफ और डाइए एक डाइग्राम दिया हुआ है डाइस्टीब सिस्टम में क्लास 11th NCRT में तो इस फिंक्टर ओड़ाई कहां होता है जंक्शन ऑफ हिपेटो पैंक्रिटिक डक्ट एंडियोडिनम के बीच में होता है ठीक है ज रミ Polski कितना हो गया 60 बचा कितना चालिस G प्लस चालिस तो दोनों को अधा कितना होगे बाई 20 बीस तो जी लादी हो जाएंगे उनके पास special adaptation है यह तो नियो फ्रोंड क्या है कि एंदर से इस बार तुम्हें scientific नेम दे दिया यह वर्ड का नाम है ठीक है जी आई तिंग इस वल्चर नियो फ्रोंड तो एक बार इसको चेक करना जरूर चैप्टर नमबर फॉर में क्लास 11 के क्लियर मेंचेंड है वहाँ पर साइंटिफिक नाम से क्रेक्टरिस्टिक पूछा हुआ है थोड़ा सा जरूरू थोड़ा सा टफ क्वेशन कह सकते हैं विच इस दा ओनली एंजाइम देट हैस कैपविलेटी तो कैटलाइज इनिशिएशन इलोंगेशन टर्मिनेशन इन दा प्रोसेश ऑफ ट्रांस्क्रिप्शन इन प्रोकेरियोट्स के अंदर एक ही है वह यह वह दीने डिपेंडेंट आरने पॉलिमेरेज जो सब करेगा तीनों स्टेप को करेगा उप्सन नमबर वन करेक्ट हो गया उसके बाद क इसको पॉर्टूगीज मैन ओवार बोलते हैं लाइमुलस क्या है यह लिविंग फॉसिल है एंसाइलोस्टोमा क्या है हुकबार मेर पिंक डैटा क्या है यह परल ऑइस्टर है तो करेक्ट अंसर क्या चला गया ऑप्सन नमबर टू चला गया ठीक है यह मैचिंग टाइप मे इसके नीचे दिया हुए मस्कुलर डैस्ट्रोफी लेकिन कंफ्यूज नहीं होना है तकरेक्टान से मस्क माइस्थेनिया ग्रेविस में तुम्हारा ओटो इम्यून डिसॉर्डर है विच अप फॉलूविंग क्रेक्ट्रिस्टिक इनकरेक्ट बिद रस्पेक्ट कॉक्रोच इनकरेक्ट पूछा एक दो और तीनकरेक्ट है लेकिन क्या है चोथा वाला इनकरेक्ट है जिए करेक्टी नहीं करें क्रेक्ट्र सेणों सेक्सें में पेर अनल सरकाई होती है बिल्कुल सही बात है सेबंथ नाइन्थ टुगेदर फॉर्म जनेटर पाउच यह भी सही है है यह है यह है यह है कि तुम्हारा उस पर में होती है इसके लिए गलत हो जाएगा नमबर टू करेक्ट हो गया दीज मसल सर प्रेजेंट इन्वाल ब्रडवेशन सही है तभी तो स्मूथ है ना वनेटी विच फॉलोविंग आर ने इस नौट रिक्वार प्रोटीन देखो टी चाहिए आर चाहिए एम चाहिए ऐसा ही न आपने आगे चलिए वनेटी टू रीज दा फॉलों इस्टेटमेंट देखो मैटा जैने सिस अब्जाड इन हैलमें मैटा जैने सिस काहां होती सिलंट्रेट के अंदर ऑबेलिया के अंदर होती है तो पहला गलत हो गया एका इनोडर्मेट ट्रिप्लोब्लास्टिक भी सिस्टम से चलती है तो करेक्ट आंसर हो जाएगा बी सी ऑप्शन नंबर तीन में है करेक्ट हो गया 183 पाहिए फोर इफेक्टिव टीट्मेंट ऑफ डिसीज अर्ली डियाग्नोसी से अंदर स्टेंडिंग इट्स पैथो फीजियो लोजी इस वरी इंपोटेंट बिल्कुल अर्ली स्टेज पर डिसीज की डियाग्नोसीस करते हैं करेक्ट आंसर टैक्निक्स हो गई 184 इने क्रॉस देखो क्रॉस किया गया है बिट्विन मेल और फीमेल बहुत हीट्रो जाएगा स्पोर सीकल सल देखो क्रॉस करा होगे तो हटे सिट्रेट है थो पत्तीस प्रसंट अफेक्टव में करेक्ट और अंसर नम्मर टू हो जाएगा 25 यह संट्री उला सेंट्रियोल कहा जाता है यहां डीने की सिंतेसिस होगी उसके साथ ही सेंट्रियोल का डुपलिकेशन होगा यह ध्यान रख लेना 186 विच ओफ दिस इन इंपोटेंट कंपोनेंट ऑफ दो इनीचिशन पार्चुरीशन देखो जो तुम्हारा यह कहा गया है पार्चुरीशन क क्या होता है तुम्हारा मिल्क के सिक्रिशन में काम आता है ठीक है जी मिल्क के फॉर्मिशन में काम आता है तो करेक्ट आंसर इसमें अप्शन नम्मर तीन हो जाएगा नौट एन इंपोटेंट पूछा है उसके बाद 87 कोड़ों ए यूजी कोड़ों ने मैथियोनीन के की दोनों टेवल को अगर याद है तो पहला करेक्ट दूसरा इंकरेक्ट थी का अप्शन नम्मर तीन करेक्ट हो जाएगा 188 विच वन अफ फॉलोविंग स्टेट्मेंट अबाउट इस्टोंस इस्टोंस स्लाइटली एसिडिक रहे भाईया जब इसमें अमीनो एसिड्स ब पनातने बिल्कुल सही है तो पहला गलत हो जाएगा 188 इडेंटिफाइट टाइप अफ सेल जंक्शन सब्सक्राइब किसमें टाइट जंक्शन में और गैब जंक्शन में क्या है लिकेज अब सब्स्टेंस अक्रोदर टीश्यू फैसिलेटेशन अब कम्यूनिकेशन बिद सब्सक्राइब तो टाइट जंक्शन और गैब जंक्शन ठीक है 189 का आ गया यह क्वेश्चन नंबर 190 फॉलोविंगार्दा स्टेट्मेंट विद रफ्रेंश टू लिपिट्स के बारे में कहा गया है लिपिट्स है विए सिंगल बॉन्ड और कॉल उसको सैचूरेट बोले सब्सक्राइब तो ऑप्शन नंबर भी एंड सी ठीक है जी ऑप्शन नंबर टू करेक्ट हो गया अडिनोसीन डियमिनेस डेफिशिंसी रिजल्ट्स इंटू इस फंक्शन ऑफ इम्यून सिस्टम ठीक है 192 अडेप्टिव रेडियेशन कहा था डार्वीन फिंचस में देख अलग डिरेक्शन में जा रहे हैं तो ठीक है डाइवर्गेंट कहा होगी बॉंस ओफ फॉर लिम्स इन मैन एंड वेल तो उसके बाद कहरें वही एंट्रोपोजनिक एक्शन कहा होता है इवोलीशन तो यह सेलेक्शन ऑफ रेशिस्टेंट वराइटी जी एक्सेशिव नमर वन को धर लो एमीव एसिस किससे होती है इसके बाद निमोनिया क्या होता है हमोफाइलस इन फ्लुवेंजी होती है रिंग बॉर्ण किससे होती है ट्राइकों से होती है तो करेक्ट आंसर इसका उप्शन नमर वन आ जाएगा 194 फॉलोविंगार दा स्टेट्मेंट अब करेक्ट है लेकिन इस फर्स्ट पोडी सेग्मेंट नहीं है फर्स्ट पोडी सेग्मेंट प्रोस्टोमियम होता है ठीक है प्रोस्टोमियम नहीं प्रोस्टोमियम के नीचे जो होता है परिस्टोमियम ठीक है जी तो वह होगा तो इसमें आप्शन नमर फोर करेक्ट है डी न पॉलर सील में ठीक है एलेंज रूल वहां अप्लाइब हो गया फीजियो लोजिकल अडप्टेशन कहा होती कंगारू रेट के अंदर होती है जो इकालते हैं ठीक है जी बिहेविरल यू अडप्टेशन कहा होती है डेजर्ट लिजर्ड में देखते हो सन बास्किंग तुमने स contraction which of the following events occur H zone disappears बिल्कुल सही है H zone disappear का होता है normal में नहीं होता है highly contraction बाले केस में H zone हट जाता है A band guidance देखो A band agitize रहता है guidance नहीं होगा I band reduces in width बिल्कुल सही है myocene hydrology ATP releasing the ADP and PI बिल्कुल सही है jet lines attached to actin and are pulled inwards ठीक है जो ACDNE तो यह हो जाएंगे correct answer ठीक है 196 का 197 में आईए list iscapula क्या है भाई तुम्हार triangular flat bone है cranium क्या है cranium तुम्हार fibrous joint होता है sternum क्या है flat bone vertebral column क्या चला जाएगा cartilaginus joints इसके अंदर होती है तो correct answer क्या होगे option number 3 उसके बाद 198 assertion में यह कह रहे हैं भाई a person goes to high altitude पर जब वो जाते हैं पहाड़ों अगेरा पर experiences latitude sickness with symptoms like breathing difficulty and heart palpitation बिल्कुल सही है तो यह तो होता है due to low atmospheric pressure at high altitude the body does not get sufficient oxygen तो भाई जैसे जैसे उपर जाओगे तो atmospheric pressure तो बिल्कुल लो हो जाएगा ना तो दोनों सही है बहुत a and r are true and r is the correct explanation of a a question पहले aims में आया करते थे आज कल देखो need में आ गया यह तो दिरे दिरे क्या section b के है भाई 199 which of the following secrets the hormone relaxing during the later phase of pregnancy भाई या corpus luteum से निकलता है relaxing ठीक है जी 200 which of the following is not a step in multiple ovulation transfer technology तो काव इल्ट 6-8 एक बिल्कुल सही है यहां क्याव सब्सक्राइब करेंगे तो यह था भाई कोड एंध्री प्रीजिक्स का थोड़ा सा टाफ है तो कट थोड़ी बहुत डाउन हो जकती है ठीक है जैभी उसका वी अनालेसिस करेंगे तो यह था भाई कोड एंध्री ठीक है जी आज का पेपर है नीट 2000 21 का पेपर है आज यह आज आज आंसर अपलोड हो रहे हैं तो फटाफट से मैच कर लें ठीक है जी तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कभी बटन दवा दें और भी क्वेस्टेंस इसके बाद दखादक अभी तो बने रहे हैं